Hello, I am Amit Singh, Assistant Professor in Dayal Group of Institutions. Today's topic advertising management. Basically advertising जो स्टार्ट क्यों की जाती है और उसके मतलब फ़ायदे क्या हैं, उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, उसकी हिस्ट्री क्या है, उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो basically advertising is a Greek word, Latin word which means advertise, to turn the minds toward something. Advertising की जो सबसे पहले डेफिनेशन होती है वो होती है advertising consists all the activity involved in presenting an audience or non-personal sponsor identified paid for message about product or organization. It means इसमें नॉन पर्सनल कहने का मतलब है कि हम जो एडवर्टाइजिंग करते हैं तो खुद के लिए नहीं करते, हम अपनी कंपनी के लिए करते हैं। और पेड फॉर्म होता है, मतलब पेड फॉर्म मतलब होता है कि हम उसको पे कर पे ऑफ करते हैं कि हाँ इसमें इतना खर्चा है तो उसको पे करके तब जाके हमको एक कॉलम मिलता है कि हम किसके थ्रू करेंगे। हमारे पास बजट ज़्यादा होता है तो हम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के थ्रू एडवर्टाइजमेंट करते हैं, हमारा बजट बहुत लो होता है तो हम प्रिंट मीडिया के थ्रू एडवर्टाइजमेंट करते हैं। उसके बाद होता है उसमें आइडेंटिफाई स्पॉन्सर, मतलब उस चीज़ को कौन स्पॉन्सर कर रहा है। जैसे आपने बहुत सी चीज़ों में देखा होगा कि स्पॉन्सर लिखा होता है। सबसे अच्छा एग्जाम्पल हमारे पास उसका होगा क्रिकेट का। क्रिकेट का जो आप प्लेयर खेलते हैं उनके टी शर्ट पे बहुत सी कंपनीज का लोगो लगा रहता है। वो क्या शो करता है, वो आइडेंटिफाई स्पॉन्सर कि उस चीज़ को वो स्पॉन्सर करें क्रिकेट को, और उनके बदले उनको क्या बोला है, उनको एडवर्टाइजमेंट हो रही है उनकी प्रोडक्ट की, उनकी सर्विस की। उसके बाद आता है हमारे पास प्रेजेंटिंग द कम्युनिकेशन, मतलब कि वो कुछ चीज़ के बारे में इन्फ्लुएंस करना चाहते हैं कस्टमर को कि हाँ हमारे पास ये प्रोडक्ट है, इसकी क्या बेनिफिशियल बेनिफिट है, क्या इसके मतलब हमारे लॉन्ग ड्यूरेशन है कि शॉर्ट ड्यूरेशन का होता है। अब आते हैं हम लोग बात करते हैं इसके डेफिनेशन की, तो बात अब हम बात करेंगे हिस्ट्री के बारे में। आज से लगभग चार हज़ार साल पहले, मतलब कि जो पहला एडवर्टाइजमेंट हुआ था वो इजिप्ट में हुआ था। वो किसके थ्रू हुआ था, पेरस के थ्रू। पेरस एक पेपर की तरफ पतला सा होता था उस समय, जो हम जैसे कि टिम्बर तांबे का होता था उस समय, फिर तारपेर का होता था, वो सब यूज़ करते तो वैसे ही पेरस होता था, एक पत्ता होता था, तो उस पर वो लोग लिख के यूज़ करते थे। और ये बहुत ही कॉमन होता था हमारे जो नॉर्थ ग्रीस में या फिर साउथ ग्रीस में, ये सब बहुत नॉर्मल चीज़ थी। इसमें क्या करते थे लोग, लॉस्ट एंड फाउंड का लिखते थे, उसके बाद उस चीज़ को लेके जाते थे घोड़े के थ्रू कि हाँ ये यहाँ से जा रहा है यहाँ। अब घोड़े से किया रहा है, सबसे अच्छा एडवर्टाइजमेंट का सबसे अच्छा जो एग्जाम्पल है वो है अश्वमेध यज्ञ का, जिसमें ये लिखा रहता था कि ये अश्वमेध का यज्ञ है, उस पर पूरा लिखा रहता था, ये जिस रास्ते से जाएगा वो राज्य हमारा हो जाएगा। तो ये उस समय का सबसे बड़ा एग्जाम्पल है एडवर्टाइजमेंट का कि हाँ वो बता रहा है कि हाँ ये घोड़ा यहाँ से जाएगा, इस राजा का है और इसने इसमें लिखा है अगर उससे कोई रोकता है तो उससे युद्ध करना पड़ेगा, वो पूरा का पूरा इंस्ट्रक्शन दिया जाता था। सेम चीज़ ऐसे ही होता था। अब बात करते हैं आज से लगभग 200 साल पहले यानी कि ना 1836 में पहला न्यूज़पेपर जो पेड फॉर्म में किया था, उसने स्पेस दिया था लोगों को एडवर्टाइजमेंट करने के लिए, जिसमें उसने बहुत सी किस लिए किया था, क्योंकि वो अपनी रीडिंग जो रीडर थे उसको बढ़ाना चाहता था कि हाँ मेरे पेपर में ये एडवर्टाइजमेंट दी कि मेरे यहाँ ये प्रोडक्ट है, ये ही है, तो उस चीज़ को वो बिक्री उसकी बढ़े, उस चीज़ से उसको प्रॉफिटेबिलिटी होती थी। अब ये चीज़ हो गया। उसके बाद नाइनटी एटीन फोर्टी में क्या हुआ था, एक बॉर्मर पार, पार्मर करके एक एजेंसी स्टार्ट की थी एक इंसान ने। उस एजेंसी में क्या था कि उसने बहुत से न्यूज़पेपर में इन्वेस्टमेंट किया कि हाँ मैं इसमें से थोड़ा-थोड़ा स्पेस खरीद लेता हूँ, और उसने के बाद उसने क्या किया, उस चीज़ को बेचना शुरू किया कि आपको एडवर्टाइजमेंट करना है, इतना आपका बजट है तो आप इस न्यूज़पेपर के थ्रू जाएंगे, अगर आपका ज़्यादा बजट है तो आप इस न्यू डेली बेसिस वाले न्यूज़पेपर पे जाएंगे, कम पैसे होता तो आपको वीकली या फिर टू डे के बाद मतलब इवेंट डे पे चलते थे। अब उसके बाद हम बात करते हैं, अब जैसे पहला चीज उठता है कि इंडिया में जो एडवर्टाइजमेंट एजेंसी है उनके जनक किसको कहा जाता है, यानी कि who the father of Indian advertisement, तो उसमें उसका नाम आता है सबसे बड़ा कि एलिक, एलिक पदमसी, एलिक पदमसी नाम का जो हुए कहते हैं, उनका जो वर्क था वो आज से मतलब उनकी जो देहांत होगी दो साल पहले हो गया था। वो 1953 में पैदा हुए थे और नाइनटीन फिफ्टी, टू थाउजेंड एटीन में उनका देहांत हुआ। और उन्होंने की जो छवि थी वो बहुत एड मेकर थे, उसका फिल्म मेकर थे। उनकी जो सबसे अच्छी फिल्म थी वो थी माय नेम इज गांधी, जिसको उन्होंने प्रोड्यूस किया था। और आज की डेट जितने भी आप देखेंगे वो एड, जितनी भी कंपनी होती हैं उसके एडवर्टाइजमेंट एजेंसी के जो स्क्रिप्ट लिखते थे वो यहीं लिखते थे, एलिक पदमसी। अब हम बात करते हैं फीचर्स ऑफ एडवर्टाइजिंग कि इसके फीचर्स क्या होते हैं। पहला चीज होता है कम्युनिकेशन। अब मान लीजिए मैंने प्रोडक्ट बनाया, किसी को पता नहीं है कि मैंने क्या बनाया, क्यों बनाया और किस लिए बनाया है, तो हम क्या करेंगे, उस चीज़ को जागरूकता कराने के लिए क्या करते हैं, हम उस चीज़ का एडवर्टाइज करेंगे। कैसे कि हम उस चीज़ को लिखेंगे या तो पूरा का पूरा उसका पैकेट पे लिख देंगे या फिर न्यूज़पेपर में लिखेंगे उसके फीचर कि मेरे पास ये प्रोडक्ट है, इस डेट को लॉन्च हो, होने वाला है और यहाँ पे इतनी इतनी उसकी कैपेसिटी, इतनी प्राइस है, सब कुछ उस चीज़ में बेनिफिट प्लस प्राइस सब कुछ, और कहाँ प्लेस होगा, कहाँ पे उस चीज़ को इजीली अवेलेबल रहेगा वो लिखा रहता है। अब इसका आज की मॉडर्न डेट के हिसाब से हम एग्जाम्पल है तो जैसे कि बहुत सी कंपनियां क्या करती है, जो मोबाइल रिलीज़ करती है यानी इंडिया में चाहे किसी भी कंट्री में, वो सिर्फ जिस डेट को मतलब वो रिलीज़ करेंगे उसके मतलब करने का उनका मतलब होता है कि अमेजन के थ्रू करती हैं। वो इसलिए क्यों करती है, क्योंकि वो प्राइस बताती है कि मेरा मोबाइल इस डेट को अनाउंस होने मतलब रिलीज़ होने वाला है, उससे पहले आप लोग रजिस्ट्रेशन करवाते हैं, रजिस्ट्रेशन करवाते हैं उसको खरीदने के लिए, तो क्या बोलते हैं कि दस दिन बाद आपको मोबाइल मिलेगा। वो इसलिए करते हैं जिससे उनका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बच जाए, वो उतने ही प्रोडक्ट बनाए जितना वो बिक सके, जितना हमारे पास जितना ऑडियंस का डिमांड आएगा उतना ही हम लोग बनाते हैं उस मोबाइल को बेचने के लिए। अब हम बात करते हैं एडवर्टाइजमेंट के फीचर्स के। तो पहला इसमें फीचर्स आता है कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन मतलब होता है कि हम अपने मैसेज को कैसे कन्वे करें मास ऑडियंस को। और दूसरा इसमें आता है इंफॉर्मेशन। अब एडवर्टाइजमेंट हम सिर्फ रिलेवेंट इंफॉर्मेशन ही डाल सकते हैं, क्योंकि हम जितना उसमें ज़्यादा इंफॉर्मेशन डालेंगे उसकी चार्जेस और बढ़ती जाती है। थर्ड होता है परसुएशन। परसुएशन मतलब ये होता है हम सिर्फ अपने उस टारगेट कस्टमर को करते हैं जो हमारे आने वाले समय में जो पोटेंशियल अभी कस्टमर है वो आने वाले समय में हमारे परमानेंट कस्टमर बन सकते हैं, इसलिए उसमें वही चीज़ें डालनी चाहिए जिसको उसको इन्फ्लुएंस करे या फिर अट्रैक्ट करे। उसके बाद आता है प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन। जितना हमारा एडवर्टाइजमेंट बढ़िया होगा उतना हमारे प्रोडक्ट की सेलिंग होगी, प्रोडक्ट की सेलिंग होगी तो हमारी प्रॉफिट मार्जिन इंक्रीज करेगी। उसके बाद आता है नॉन पर्सनल प्रेजेंटेशन। आप जैसे कि आजकल आपने एक एग्जांपल देखा होगा बाबा रामदेव का, वो योगा करते हैं, सुबह सुबह टीवी पे आते हैं तो वो क्या करते हैं, साथ में अपने प्रोडक्ट लेके बैठे रहते हैं, कि कोई भी कुछ बोलता है तो वो उस चीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं। वो खुद ही कर रहे हैं, वो पर्सनल नॉन पर्सनल है, लेकिन उसमें भी ये दिक्कत आती है क्योंकि कोई भी कंपनी होती है वो अपने प्रोडक्ट का प्रचार नहीं कर सकती, उसके लिए एक स्पॉन्सर को रखा जाए, चाहे एक्टर हो, सेलिब्रिटी हो, चाहे मॉडल हो, उसको करना चाहिए। लेकिन वो खुद इसलिए करते हैं क्योंकि वो खुद एक सेलिब्रिटी है, इसलिए वो खुद करते हैं। अगर वो जाने माने सेलिब्रिटी नहीं होते तो वो करते, कोई उसको देखता नहीं, जानता भी नहीं कि वो कौन है, क्या कर रहे हैं। और जो योगा करते हैं तो साथ साथ वो मतलब शिक्षा भी दे रहे हैं, साथ में अपने प्रोडक्ट का प्रचार भी कर रहे हैं। उसके बाद होता है आइडेंटिफाई स्पॉन्सर। आइडेंटिफाई स्पॉन्सर, आप जैसे बाबा रामदेव जिस चीज़ का प्रचार करते हैं उसका आइडेंटिफाई स्पॉन्सर कौन सा है, पतंजलि है। मतलब पतंजलि उस चीज़ को सेल करता है प्रोडक्ट को, ना कि बाबा रामदेव करते हैं। वो तो वहाँ के ये सिर्फ एडवर्टाइजर हैं। उसके बाद आता है आर्ट साइंस एंड प्रोफेशन। आप देखिए इन चीज़ों में मतलब जो एडवर्टाइजमेंट है इनमें तीनों चीज़ें इंक्लूडेड हो। आर्ट का मतलब क्या होता है, हम अब जब भी एडवर्टाइजमेंट करेंगे वो डेली बेसिस पे करेंगे, ये नहीं कि जैसे हमारा सेल इंक्रीज हुआ उसके बाद बंद कर देंगे। लेकिन जो जानी मानी कंपनीज होती है वो ऐसा ही करती है। जैसे इसका सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है पार्ले जी। पार्ले जी कभी भी जब उसका सेल डाउन होता है तभी वो आता है पार्ले जी एडवर्टाइजमेंट करने के लिए, नहीं तो वो गाँव में जाएंगे आज भी बिक रहा है, लेकिन हमने आज तक कंपेयर करें लास्ट टेन, टेन ईयर्स की तो उसमें उसने एडवर्टाइजमेंट कभी किया नहीं है। लेकिन जब मैगी का जब इनका इशू आया था उसमें उसने इस चीज़ को एडवर्टाइज किया, किया था पार्ले जी ने। उसके बाद आता है element of marking mix. Marking mix मतलब होता है ये जो एडवर्टाइजमेंट है ये मार्किंग मिक्स मतलब मार्केटिंग मिक्स का एक हिस्सा है, और एडवर्टाइजमेंट हमारा किस में आता है, प्रमोशन में आता है। उसके बाद लास्ट पॉइंट है हमारा एलिमेंट ऑफ क्रिएटिविटी। अब जितना एडवर्टाइजमेंट शॉर्ट होगा, जितना क्रिएटिव होगा, उतना ही मास ऑडियंस को वो इंटरेक्ट करेगा। इसी के साथ आज का मतलब ये टॉपिक क्लोज करते हैं। Thank you.